जयए आखके वाव गाइस यह रहा हमारे हीपोपोटेमस चुकी का तो गाइस यह रहे हमारे गंदे जानबर जो के पीने चाटर में इन सभी जानबरों को साफ करेंगे वाटर से या पानी से यहां पर देख सकते हैं सभी जो है हिपोपोटिमस फ्रॉग यानि मेंडग बदग डाइनसौर और कैमल उंट और हाथी सभी जानबर मिल जाएंगे त और चलिए वास्केट में रख लेते हैं फिर साफ करते हैं चलकर काव गाए डाइनसौर यह भी डाइनसौर बियर और यह टाइगर वाव गाइस फ्रॉग ब्यूटिफुल गाइस पेले कलर में सभी डाइनबर जानबरों को भी साफ करेंगे तो काफी ज़्यादा मज़ा आ लाइनसौर इसको भी साफ करेंगे हीरन को भी साफ करेंगे और भेडिया इसको भी साफ करेंगे हां ती इसको भी और यह पांडा बियर और यह लाइन तो चलिए सभी जानवरों को अब साफ कर लेते हैं सुगाइस यह हमारे जानवर और यह रहा बाटर पानी तो चलिए सा तो इसको रखते हैं साइड में आप दूसरे को साफ कर लेते हैं तो यह रहा बेर्या बेर्या को साफ कर लेते हैं वाव गाईस इसका लुक काफ़ी अच्छा है बेर्या इसको रखते हैं साइड में आप दूसरे को साफ कर लेते हैं स्टागसाओर उसको स्टागसाओर उस भी काफी जाना गया दबका है इसको रखते हैं साइड में अब दूसरे को साफ कर लेते हैं इसको पांडा बियर को साफ करते हैं पांडा बियर सफेद काले कलर में मिला है मुझको काफी अच्छा है पांडा बियर तो इसको रखते हैं यहां पर अब दूसरे को साफ कर लेते हैं अब हाथी को ऐलेफेंट को साफ कर लेते हैं काफ़ी जद्साइब का तो इसके साइड में आप दूसरे को साफ कर लेते हैं ये रहा हमें तेंडुआ तेंडुआ की साफ करते हैं पांडा लेपॉड तेंडुआ वाओ बीडिफूल तेंडुआ वेरी नाइस पांडा सो नेक्स्ट आगे इसको साफ कर लेते हैं हिपपोटीमस को वाव गाइस यह रहा हमारे हिपपोटीमस चुकी काफी खतर ना चुब में है तो रखते हैं इसको साइड में दूसरे को साफ कर लेते हैं यह रहा हमारा कैमल ओंट ओंट को साफ कर लेते हैं वाव गाइस ओंट कालूबी काफी जड़ा गजब का है लाल कलर में है तो इसको रखते हैं यहाँ पर आप दूसरे को साफ कर लेते हैं अब हीरन को साफ करते हैं हीरन तो हीरन को डियर यहाँ वाव इसका हीरन का लुग भी काफी अदा माज़ेदार है तो इसको रखते हैं यहाँ पर आप दूसरे को साफ कर लेते हैं इस बाले डाइनसौर को साफ करते हैं वाव गाइस यह डाइनसौर भी काफी जड़ा खातरनाक लुप में दिख रहा है तो इसको रखते हैं यहाँ साइड में आप दूसरे को साफ करते हैं यह है हमारा कच्वा टॉरिटेस तो इसको साफ करते हैं कच्वे का लुप भी काफी जड़ा घजब का है तॉरिटेस तो इसको रखते हैं यहाँ पर अब दूसरे को साफ कर लेते हैं यह सीप भेड तो भेड को भी साफ करते हैं भेड का लुप भी काफी जड़ा घजब का है सफेद कलर में है तो भेड को रखते हैं यहाँ पर आप दूसरे को देखते हैं क्या है तो यह मेंड़क फ्राउग तो चलिए इसको साफ कर लेते हैं तो मेंड़क भी काफी अच्छी लुक में मिला है रियलिस्टिक तो इसको रखते हैं यहाँ पर तो इसके बाद क्या मिलता हैं को यह काटे वाला डाइनसौर इसको भी साफ कर लेते हैं वाओ गाईस यह रहा काटे वाला डाइनसौर तो इसको रखते हैं यहाँ पर आप दूसरी को साफ कर लेते हैं यह है चीता टाइगर तो इसको साफ करते हैं सो गैस ही रहा हमारा टाइगर चीता जो कि काफी अच्छी लुक में मिला है मुझे तो इसको रखते हैं यहाँ पर और इसके बाद इस वाले डाग को साफ कर लेते हैं फुट्टे को तो यहाँ पर डाग का लग भी काफी अधा घजब का है कुट्टा तो इसको रखते हैं साइड में और इसके बाद फिर करते हैं वियर को भालू को साफ तो चलिए भालू को साफ कर लेते हैं भालू मुझे लाल गलर में बला जिसका लुग काफी एदा घजब का है भालू का भालू का लुग काफी मज़दार है यहां पर रखने भालू को तो आप कर लेते हम इस वाले तीन मुबाले डाइनसार को साफ तो चलिए साफ करते हैं इसको सो गाइज हมา हमारा तीन मुबाला डाइनसार जो काफी जद्या घजब के लुग में मिला है मैजे टो इसको रखते हैं यहां बड़ इसके बाग मैं कर लेता हूं इस वाले बड़क की अन्बॉक साफ तो चलिए बड़क को साफ कर लेते हैं सो गैसी यह रही हमारी बादक जोगी काफी अच्छे लुक में मिली है मुझे डक तो इसको रखते हैं यहाँ पर और इसके बात कर लेते हैं इस वाले डाइनसौर को साफ सो गैसी यह रहा हमारा डाइनसौर जोगी काफी अच्छे लुक में मिला है मुझे तो इसको रुकते हैं यहां पर और एक बचा है और जोकी गाए है तो गाए को भी साफ कर लेते हैं तो गाए का लोग काफी अच्छा है काफी गजब के लिए मुझे तो इसको रुकते हैं साइड में तो यहां पर देख सकते हैं इतने जानवर मिले हैं